Russia में पिछले दो दिनों से एक बड़ा ही अजीब सा ट्रेंड चल रहा है। रशियंस गूगल पे सर्च कर रहे हैं कि अपने ही हाथों को घर पर बैठकर कैसे तोड़ा जाए। ये बात सुनने में थोड़ी अजीब लगती है कि कोई व्यक्ति अपने ही हाथ को क्यों इंजर करना चाहेगा, पर यह बात सच है। और रशियंस इस सवाल का जवाब ढूंढना चाहते हैं कि वो इसे कैसे करें। इतना ही नहीं, Russia ने अपनी एयरलाइंस को यह कह दिया है कि जो भी व्यक्ति जिसकी उम्र अठारह से पैंसठ साल के बीच में, अगर वो किसी भी इंटरनेशनल फ्लाइट्स का टिकट परचेस करता है तो उसे वो टिकट ना दिया जाए, और किसी भी पर्सन को अगर देश से बाहर जाना है तो उसे Russia की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की परमिशन लेनी होगी। अब ऐसा Russia में क्या हो गया है कि रशियंस Russia से बाहर जाना चाह रहे हैं? इतना ही नहीं, अगर आप इन तस्वीरों को देखेंगे तो ये तस्वीर किसी ऐसे देश की नहीं है कि जहां पर लोग किसी और के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। ये तस्वीर Russia की है। Russia के अंदर हजारों लोग सड़कों पे उतर आए हैं और vladimir putin के एक बयान के बाद उनका विरोध कर रहे हैं। अब ऐसा क्यों हुआ है, क्या बात हुई है, ऐसा क्या putin ने कह दिया, वो सारी बातें हम जानते हैं। बट याद रखिएगा, अब तक Russia में दो हज़ार लोगों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है क्योंकि वो प्रदर्शन कर रहे हैं अपने देश की सरकार के खिलाफ, putin के बयान के खिलाफ। अब putin ने ऐसा क्या बोला है, देखिए न्यूज अगर आप देखेंगे यहां साफ साफ लिखा है, Russian wants to know how to break arm at home to evade Putin's move. Russians जानना चाहते हैं कि अपने हाथ को घर पर बैठकर कैसे तोड़ा जाए ताकि putin ने जो मूव लिया है उससे बचा जा सके। अब putin ने ऐसा क्या मूव ले लिया है कि रशियंस अपना हाथ तोड़ना चाहते हैं? दरअसल हुआ यह कि putin ने टेलीविजन के ऊपर राष्ट्र के नाम एक संबोधन दिया। उस संबोधन में putin ने कहा कि putin ये जानते हैं कि ukraine को पश्चिमी देश सहयोग कर रहे हैं और Russia किसी से भी नहीं डरेगा और Russia इसका जवाब देगा। साथ में putin ने एक बहुत बड़ी बात करी। putin ने यहां पर बात कही पार्शियल मिलिट्री मोबिलाइजेशन की। अब Russia में putin ने पार्शियल मिलिट्री मोबिलाइजेशन अनाउंस कर दिया। अब ये पार्शियल मिलिट्री मोबिलाइजेशन होता क्या है? देखिए, दरअसल इसका मतलब ये होता है कि इस समय पर जब Russia वॉर टाइम में है, इस समय Russia के सारे रिसोर्सेस, फिर चाहे वो ह्यूमन रिसोर्सेस ही क्यों ना हो, उसे युद्ध में लगाया जा सकता है। मतलब ऐसे लोग जो कि युद्ध के लिए परफेक्ट हैं उन्हें युद्ध में भेजा जा सकता है। इसके बाद Russia से ही एक और अनाउंसमेंट होता है कि तीन लाख रिजर्व फोर्सेस को डिप्लॉय किया जाएगा। अब जैसे ही यह बात होती है कि तीन लाख लोगों को जो कि रिजर्व फोर्सेस है Russia की, उन्हें डिप्लॉय किया जाएगा, इसके बाद पूरे Russia में यह आंदोलन शुरू हो गया है। अभी रिजर्व फोर्सेस क्या है? अगर यहां पर डिप्लॉय करने की बात की जा रही है रिजर्व फोर्सेस को, तो बाकी लोग आंदोलन क्यों कर रहे हैं? देखिए, ये चीज जानने के लिए आपको Russia का मिलिट्री स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा।
दरअसल Russia में कॉन्स्क्रिप्शन चलता है। कॉन्स्क्रिप्शन का मतलब होता है अनिवार्य सैन्य भर्ती। जिस तरीके से इजराइल में होता है वैसे Russia के अंदर भी एक साल तक की मिलिट्री सर्विस कंपलसरी है। हालांकि कुछ समय पहले ये सर्विसेज दो साल की थी, पर अब ये सर्विस एक साल की है। अठारह से सत्ताईस साल तक के मेल्स, मतलब यहां पर सिर्फ बात की जाती है बॉयज की, मेल्स की बात की जाती है कि अठारह से सत्ताईस साल तक के जितने भी युवा हैं, जितने भी यहां पर मेल युवा हैं, उन सभी को एक साल की मिलिट्री सर्विस देना कंपलसरी है Russia के अंदर। हालांकि इसके एक्सेप्शंस भी होते हैं और एक्सेप्शंस दो हैं। पहला एक्सेप्शन ये होता है कि अगर कोई पर्सन यूनिवर्सिटी के अंदर है, वो अपनी पढ़ाई कर रहा है, तो फिर उसे सैन्य सर्विस या अपनी सेवाएं देने की कोई जरूरत नहीं होती है, वो इससे बच सकता है। दूसरा एक्सेप्शन होता है कि अगर वो फिजिकली फिट नहीं है उस समय पर, उसका हाथ टूटा है, पांव टूटा है या कोई परमानेंट प्रॉब्लम उसको आ गई है। यही रीजन है जिसके कारण Russia के लोग सर्च कर रहे हैं कि किस तरीके से घर पर बैठकर हाथ को तोड़ा जाए ताकि उन्हें ukraine में युद्ध लड़ने ना जाना पड़े। मैं रिजर्व फोर्स की अगर बात करूं तो Russia के अंदर लगभग 2.5 मिलियन रिजर्व फोर्सेस हैं, मतलब 2.5 मिलियन लोग हैं जिनके पास सैन्य अनुभव भी है। अब इसीलिए यहां पर यह चीज हो रही है। हालांकि सिर्फ तीन लाख लोगों को बुलाया जा रहा है, पर इसके बाद भी पूरे देश में आंदोलन छिड़ गए। अब दूसरी एक बड़ी अनाउंसमेंट यहां पर putin ने करा है। ये जो चार प्रोविंसेस हैं, लुहांस्क, डोनेट्स्क, ज़ैपोरिजिया एंड खारसन, यहां पर रेफरेंडम करवाया जाएगा, ऐसा putin ने कहा है। रेफरेंडम का मतलब होता है जनमत संग्रह, मतलब यहां के लोग वोट देंगे और वोट देकर वो बताएंगे कि वो Russia में रहना चाहते हैं या वो ukraine में रहना चाहते हैं। देखिए अब यहां पर यह चीज तय है कि अगर यहां पर रेफरेंडम हुआ तो ये पूरा एरिया Russia के पास चला जाएगा। इसीलिए Russia ने तीन लाख रिजर्व फोर्सेस को आने के लिए कहा है। अब देखिए ऐसा पहले भी हो चुका है, दो हज़ार चौदह के अंदर क्राइमिया में रेफरेंडम करवाया गया था और यहां पर उसने Russia को चुना था, इसीलिए आज क्राइमिया के ऊपर Russia का एडमिनिस्ट्रेशन है। और इसमें एक दूसरी बड़ी बात भी है, ये जो दो एरियाज हैं आप देख रहे हैं, लुहांस्क और डोनेट्स्क, इसका ये वाला पार्ट, ये ऐसा पार्ट है जहां पर रेबल्स रहते हैं, ये विद्रोही हैं और ये ukraine के अगेंस्ट हैं और Russia इन विद्रोहियों का शुरुआत से ही सपोर्ट करता आया है। कभी वो इनको आर्म्स देता है, कभी दूसरी चीजें प्रोवाइड करता है। तो ये बात तय है कि ये पूरा हिस्सा तो Russia के पास ही जाना है, इसीलिए putin इतना बड़ा कदम उठा रहे हैं। पर अगर ऐसा कुछ मूव होता है तो उसके बाद इस युद्ध के बढ़ने के चांसेस और ज्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि इस तरीके से ukraine अपना काफी बड़ा हिस्सा खो देगा। आज के टाइम पर Russia ने ukraine के वन बाय फिफ्थ हिस्से के ऊपर अपना कब्जा जमा के रखा है, जो कि बहुत ज्यादा है। देखिए पंद्रह प्रतिशत से भी ज्यादा हिस्से के ऊपर Russia ने कब्जा जमाया हुआ है ukraine के। हालांकि ukraine ने Russia को जवाब दिया है और ukraine के पास आज 8000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है, जो पहले ukraine का ही था पर russia ने उस पर कब्जा कर लिया था, ukraine ने russia को वहां से हटा लिया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। अब सवाल यह है कि इस युद्ध के अंदर ukraine जीत कैसे रहा है, क्योंकि जब ये युद्ध शुरू हुआ था तब सभी ये कह रहे थे कि ukraine कुछ ही दिन इस युद्ध में टिक पाएगा, पर अब हालत यह है कि पिछले कुछ दिनों में ukraine ने अपना 6000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया russia से वापस ले लिया है। ऐसा क्या पावर है ukraine के पास? इसके बहुत सारे रीजन है, पर इस पूरी बात को समझने के लिए आपको इस पूरे वॉर के तीन फेसेस को समझना होगा। इसका पहला फेज स्टार्ट होता है फरवरी के अंदर, जब ये वॉर स्टार्ट हुआ था। शुरुआती तौर पर russia पूरी ताकत के साथ ukraine पे हमला करता है। ukraine के ऊपर कई एरिया से हमला किया जाता है, साउथ से हमला किया जाता है, नॉर्थ से हमला किया जाता है और ukraine की कई बड़ी सिटीज के ऊपर बड़ी मात्रा के अंदर बमबारी की जाती है। इसके अंदर कीव भी इंक्लूड है, जो कि ukraine की राजधानी है। हालांकि कीव के ऊपर russia कब्जा नहीं कर पाता है, पर ukraine के एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया खारसन के ऊपर russia का कब्जा हो जाता है। पर इस पूरे फेज के दौरान russia को ukraine के सोल्जर्स का सामना करना पड़ता है और यहां पर दोनों ही तरफ से कई सोल्जर्स मारे जाते हैं, पर ज्यादा हानि यहां पर russia को होती है। इसका रीजन ये था कि ukraine के लोग सिर्फ किसी जमीन के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहे थे। तो एक मोटिवेशन यहां पर बहुत बड़ा फैक्टर आता है, जिसके कारण पहले फेज के अंदर ही russia को थोड़ी सी, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, बट russia को थोड़ी सी परेशानी जरूर होती है। पर दूसरा फेज इस जंग का माहौल पूरी तरीके से बदल देता है। दूसरे फेज के आते आते russia के कई सोल्जर्स मारे जाते हैं। अगर रिपोर्ट्स की बात की जाए तो russia ने तकरीबन अस्सी हजार सोल्जर्स को इस जंग में गंवाया है। ये सोल्जर्स बहुत ज्यादा है। यूएसएसआर अफगान वॉर की बात की जाए उसमें भी इतने सोल्जर्स नहीं मारे गए थे जो इस पूरे फेज के अंदर मारे जाते हैं। और इसका फायदा उठाते हैं ukrainians. ukrainians इस बात का फायदा उठाते हैं क्योंकि रशियन सोल्जर्स का मोराल धीरे धीरे डाउन होता जा रहा है। उन्हें लग रहा है कि जबरदस्ती इस युद्ध के अंदर उन्हें धकेला जाता है और इसके बाद ukrainians रशियंस को पीछे खदेड़ना शुरू कर देते हैं। इसके बाद कई रिपोर्ट्स इस तरीके की आई, जैसे बीबीसी की इस रिपोर्ट में कहा जा गया है, war in Ukraine how Russia is recruiting mercenaries. Mercenaries को रिक्रूट किया जा रहा है, ऐसे लोग, ऐसे सिविलियंस जो कि पैसे लेके जंग लड़ते हैं। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि russia के लोग नहीं चाहते कि ये जंग हो। russia के लोग युद्ध में नहीं जाना चाहते, सोल्जर्स की कमी ना हो जाए, इसलिए मर्सनरीज को रिक्रूट किया जाता है। खबरें तो कुछ इस तरीके भी थी, अगर आप सीएनएन की रिपोर्ट को देखेंगे कि Russia dangles freedom to prisoners if they fight in Ukraine. अगर कैदी ukraine में फाइट करेंगे russia के लिए तो उनको आजाद कर दिया जाएगा, जब वॉर जीत लिया जाएगा तो उनको आजाद कर लिया जाएगा। इतने सोल्जर्स की कमी russia को फेस करनी पड़ रही है। क्यों? समस्या है मोटिवेशन की कमी होना।
वहां पर देश के लिए नहीं लड़ रहे हैं वो, उनको ये चीज समझ में आ गई है कि जबरदस्ती युद्ध में धकेला जा रहा है उनको। इसके बाद vladimir putin एक पॉलिसी अनाउंस करते हैं, इस एक बिल को पास करते हैं। इस बिल में यह कहा जाता है कि फोर्स ज्वाइन करने की जो एज, जो मैक्सिमम एज 40 साल है, उसे 40 साल से बढ़ा दिया गया है और कोई भी व्यक्ति अब फोर्सेस को ज्वाइन कर सकता है। यह बताता है कि वहां पर मैन पावर की धीरे धीरे लगातार कमी होती जा रही है और इसका सीधा फायदा मिलता है ukraine को। इसके बाद जहां russia के अंदर लोग फौज में नहीं जाना चाह रहे थे, ukraine में इसका सीधा उलट हो रहा था। ukraine के अंदर जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग फौज में भर्ती होना चाह रहे थे, बिकॉज उनका मोटिव क्लियर है, वो अपने देश के लिए लड़ रहे हैं, वो उसे बचाना चाहते हैं, बिकॉज उनको पता है कि अगर russia इस वॉर में जीत गया तो आने वाले न जाने कितने सालों तक उन्हें गुलाम बनना पड़ेगा। बट यहां पर भी एक समस्या आती है इन लोगों की ट्रेनिंग की। इन्हें ट्रेनिंग कैसे दी जाए, बिकॉज जंग चल रही है और जंग के अंदर ट्रेनिंग देना थोड़ा मुश्किल भी होता है और इतनी जल्दी इन वेपन्स की ट्रेनिंग देना और भी मुश्किल होता है। पर यहां पर ukraine को फायदा होता है वेस्टर्न कंट्रीज का, यूएस, यूके, इन कंट्रीज के स्पेशल फोर्सेस के लोग यहां पर इन सोल्जर्स को ट्रेनिंग देते हैं। ये यूक्रेनियन सिटीजन्स हैं जो सोल्जर बनना चाहते हैं और काफी कम समय में इन्हें काफी अच्छी ट्रेनिंग दे दी जाती है और ये रशियन सोल्जर से भी ज्यादा ट्रेंड हो जाते हैं। इसी कारण ukraine के अंदर ये सही तरीके से लड़ पा रहे हैं। मतलब वेस्टर्न कंट्रीज के सपोर्ट का फायदा सीधा सीधा यहां पर ukraine को मिलता है। अब इसके बाद अगर बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट फेज आता है, वो होता है थर्ड फेज। थर्ड फेज के अंदर यहां पर ukraine की फोर्सेस काउंटर डिफेंसिव पोजीशन में आ जाती है, मतलब जितना भी एरिया यशिया, russia ने ऑक्यूपाई कर लिया है अब उस एरिया को लेना है, यही उनका लक्ष्य है। पर उनका एक लक्ष्य होता है एक बड़ा शहर, जहां की हमने पहले भी बात करी है। यहां पर मैं बात कर रहा हूं, <clears throat> हमने बात करी थी खारसैन की। खारसैन के ऊपर वो हमला कर देते हैं अपनी पूरी ताकत से। russia भी इस एरिया को बचाना चाहता है क्योंकि स्ट्रेटेजिकली एरिया बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। russia अपने सारे ट्रुप्स को यहां से हटा के यहां भेजना शुरू कर देता है और यहां पर जो सोल्जर्स बच जाते हैं वो इनएक्सपीरियंस्ड रशियन सोल्जर्स हैं, क्योंकि ये वो सोल्जर्स हैं जो अभी अभी russia की आर्मी को ज्वाइन करा है, जिनको सही तरीके से ट्रेनिंग नहीं मिली है। और इस बात का फायदा उठाता है ukraine. ukraine इस एरिया पे हमला करना स्टार्ट कर देता है पूरी ताकत के साथ। इसके बाद अगर आप इस मैप को देखेंगे, 6 सितंबर के अंदर खार्किव के ऊपर कब्जा कर लिया गया है और खार्किव के बाद सिर्फ इतना एरिया ukraine के पास है। बट अगर आप देखते हैं 21 सितंबर को, तो खार्किव के आगे जो दो बड़े शहर हैं, यहां पर अगर बात की जाए इजियम की और दूसरा शहर है कुपनेस की, ये दोनों शहर ukraine के कब्जे में आ जाते हैं। ये दोनों शहर इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहां पर एक शहर में रेलवे स्टेशन है। ये रेलवे स्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का ये एक बहुत बड़ा जरिया है। और जो दूसरा शहर है, मैं कुपनेस की बात कर रहा हूं, इस शहर के अंदर Russia का सारा सामान रखा हुआ है, मतलब Russia का जो भंडार है, वहां का जो रशियंस का जो फूड है, जो सप्लाईज है, वो सारे शहर के अंदर थे। और इन दोनों इंपॉर्टेंट शहरों के ऊपर ukraine ने कब्जा कर लिया है और ये तीसरा फेज अभी चल रहा है। तो ये कुछ चीजें हैं जिसके बाद लग रहा है कि ukraine अब लगातार जीतता जा रहा है। अब एक बहुत बड़ा सवाल आप सभी के मन में आ रहा होगा, ऐसा हो कैसे रहा है, how ukraine is winning, ऐसी क्या चीज होगी? उसके पीछे कहीं ना कहीं उनके लीडर हैं ज़ेलेंस्की। मैं ये नाम इसलिए ले रहा हूं because जब आप इन लोगों को देखते हैं, ukrainians को आप देखेंगे, आप ये समझ जाते हैं कि वो किसी उद्देश्य के लिए लड़ रहे हैं। उन्हें पता है कि अगर वो नहीं जीते तो फिर पता नहीं कितने समय तक उन्हें Russia का गुलाम रहना पड़ेगा, तो वो अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहे हैं। और ये जो मोटिवेशन है ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, क्योंकि जब एक छोटा सा देश Russia जैसे देश को हराने शुरू कर देता है तो वहां के लोगों के अंदर एक मोटिवेशन आ जाता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। दूसरा एक बहुत बड़ा सपोर्ट इन्हें वेस्टर्न कंट्रीज का मिला है, काफी ज्यादा फंडिंग मिल रही है ukraine को। अगर टोटल फंडिंग की बात की जाए तो अभी तक ukraine को 85 बिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिल चुकी है। यहां पर मैं मिलियन डॉलर्स की बात नहीं कर रहा हूं, यहां पर बात की जा रही है बिलियन डॉलर्स की। 85 बिलियन डॉलर्स की फंडिंग यहां पर ukraine को मिली है। इसके साथ साथ आप देखेंगे सबसे ज्यादा फंडिंग करी है यूनाइटेड स्टेट्स ने, जो तकरीबन 44.5 बिलियन डॉलर्स की है। उसके बाद यूनाइटेड किंगडम है 6.5, इसके अलावा जर्मनी है, कनाडा है, पोलैंड है। ये सारी कंट्रीज ने भी ukraine को भर भर के मदद करी है। साथ ही साथ मिलिट्री इक्विपमेंट्स भी दिए हैं। जो इक्विपमेंट्स यहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जो यूएस प्रोवाइड कर रहा है, यूके प्रोवाइड कर रहा है, वो इक्विपमेंट्स हाईटेक हैं, वो पुराने नहीं है। और Russia अभी भी पुराने एज ओल्ड इक्विपमेंट्स के ऊपर ही डिपेंड है। बट वहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि Russia के खुद के देश के लोग अपने देश का सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वो नहीं चाहते हैं कि वो ये वॉर हो, उन्हें लग रहा है कि इस वॉर के अंदर उन्हें घसीटा जा रहा है। तो ये कुछ मेजर रीजंस हैं जिसके कारण अब धीरे धीरे ukraine जीतता जा रहा है। बट कुछ ऐसे वेपन्स भी हैं, कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स भी हैं जिसके सहारे ये कहा जा रहा है कि बहुत आगे निकल गया ukraine और हो सकता है कि आगे वाले टाइम में Russia को वो हरा भी दे। अब ये इक्विपमेंट्स क्या क्या है देखिए, इसमें पहला है हिमरास रॉकेट लॉन्चर सिस्टम। ये सिस्टम दिया है उसे यूएसए ने और इस सिस्टम ने काफी मदद की है शहरों को बचाने के लिए। इस सिस्टम की वजह से ही ukraine के काफी शहर बचे हैं और यह कहा जाता है कि कीव नहीं बचता अगर ये सिस्टम ना होता। इसके अलावा यहां पर अगर बात की जाए एम ट्रिपल सेवन हॉवित्जर, ये इसके भी कई सारी यूनिट्स ऑस्ट्रेलिया, यूएस और कनाडा ने ukraine को दी है। इसके अलावा एंटी टैंक वेपन की बात की जाए और यहां पर मैं बात करूंगा टी बी टू की, ये एक ड्रोन है जो कि टर्की ने दिया है ukraine को और इस ड्रोन की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है because इस पूरे वॉर में ड्रोन्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहा है Russia को हराने में। तो ये कुछ वेपन्स थे जिसके सहारे ukraine लगातार जीतता जा रहा है और अभी ये लग रहा है कि हो सकता है कुछ समय बाद हमें यह देखने को मिले कि ukraine ने अपने पूरे एरिया को अपने कब्जे में ले लिया। पर जब से रेफरेंडम की बात हुई है, इस मोबिलाइजेशन की बात की जा रही है, अब लग नहीं रहा है कि ये वॉर थमेगा, ये वॉर लंबे समय तक चलेगा। Because अगर रेफरेंडम वहां पर हुआ तो इसके चांसेस काफी ज्यादा है कि वहां के लोग Russia के साथ जाना चाहेंगे। ये इसलिए नहीं है कि वहां के लोगों की इच्छा है, ये इसलिए कहा जा रहा है कि Russia वहां पर फेयरली रेफरेंडम करेगा ही नहीं, क्योंकि उस पूरे एरिया के ऊपर Russia का कब्जा है। तो ये पूरी बात थी। इसी के साथ साथ अभी कुछ ही दिनों पहले की बात है कि यूके की प्रेसिडेंट ने भी पूरा पूरा सपोर्ट किया ukraine को। अभी हम कुछ ही दिनों पहले हम देख रहे थे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हालांकि ये कहा है रशियन प्रेसिडेंट को इट्स की it's not an era of war, but इसके बाद भी अभी युद्ध लगातार जारी है। चलिए आगे देखते हैं इस युद्ध के अंदर क्या होता है। बट जो भी इस युद्ध का परिणाम हो, इसका इफेक्ट पूरी दुनिया के ऊपर पड़ता है, फिर चाहे वो पेट्रोल के दामों में महंगाई हो या दवाइयों की कमी हो। कुछ ऐसी चीजें हैं हमारे देश के अंदर भी जो कि सिर्फ ukraine के अंदर ही मिलती है। That's why इन चीजों की कमी हमारे देश में हो रही है। स्पेसिफिकली मैं मेडिकल क्षेत्र की बात करूंगा। चलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपसे मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।